हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Redmi Note 13 Pro Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फोन की ना नेटवर्क की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके मोबाइल फोन में नेटवर्क की प्रॉब्लम आती है तो इसकी सॉल्यूशन के लिए करना क्या है, सबसे पहले तो आपके मोबाइल फोन का जो सिम कार्ड होता है ना, सिम कार्ड को मोबाइल से बाहर निकाल के उसे सिम ट्रे पे दोबारा से अच्छे से लगाना है। ध्यान रखिएगा, सिम कार्ड को जो है ना सिम ट्रे की स्लॉट वन में लगाना है, ठीक है। उसके बाद फोन के अंदर डाल देना है, इससे भी नेटवर्क की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। अगला काम ये करना है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करना है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है हमारे फोन की नेटवर्क सेटिंग जो है ना ठीक से काम नहीं करती है, जिसके कारण हमारे फोन के अंदर नेटवर्क की प्रॉब्लम देखने को मिलती है। तो मोबाइल फोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करने के लिए आपको है ना मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन कर लेना है, ठीक है। सेटिंग पेज के अंदर आपको ना सबसे ऊपर की साइड ये सर्च सेटिंग का ये ऑप्शन टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है, ठीक है ना। रीसेट आप लिखेंगे ना तो नीचे की साइड आपको थोड़ी देर में एक ऑप्शन शो हो जाएगा। रीसेट लिखने के बाद थोड़ा वेट करना पड़ेगा, यहाँ पे थोड़ा सा वेट कीजिए। देखिए ये ऑप्शन आ चुका है reset wifi mobile and Bluetooth का, इसे आपको टैप करना है, ठीक है। अब ये जो पेज है ना, इस पेज में आप ये जो तीन सेटिंग देख रहे हैं ना, वाईफाई, मोबाइल डेटा, ब्लूटूथ, ये तीनों सेटिंग आपके मोबाइल फोन की नेटवर्क सेटिंग के साथ रीसेट हो जाती है। आपको नीचे की साइड इसे रीसेट सेटिंग का ये ऑप्शन टैप करना है, ठीक है। अब यहाँ पर आपको जो है ना <clears throat> ये ओके का बटन टैप करना है। आपको नीचे यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा थोड़ी देर में network setting have been reset. इस तरीके से आपको मोबाइल फोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट कर देना है, जिससे फोन की नेटवर्क की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है, ठीक है ना। अब देखिए अगला काम करना क्या है, मोबाइल फोन को ना रिबूट करना है। इसके लिए फोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से है ना दबा के रखना है थोड़ी देर तक, तो आपकी स्क्रीन के सामने ये वाला पेज आता है। इसमें आपको ना रिबूट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रिबूट करने से ये होता है हमारे फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई भी प्रॉब्लम आती है ना तो वो सॉल्व हो जाती है फोन को रिबूट करने से, ठीक है। अब देखिए अगला काम आपको करना क्या है, आपको जो है ना अपने मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। इसके लिए आपको पहले तो मोबाइल फोन का इंटरनेट आपको चालू करना है। इसके बाद मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज के अंदर आपको ना सबसे ऊपर की साइड ये अबाउट फोन के सामने अगर आपको ये अपडेट का बटन दिखाई देता है तो इसे अपडेट पे टैप करके ना अपने फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, जिससे आपके मोबाइल फोन की नेटवर्क की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है, ठीक है ना। अब देखिए यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस करना क्या है। देखिए दोस्तों, आपको अपने मोबाइल फोन को ना रीसेट करना है। देखिए मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी अगर काम नहीं करते हैं, तब आपको मोबाइल फोन को रीसेट कर देना है। अदरवाइज फोन को रीसेट करने की ना बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, ठीक है। देखिए मोबाइल फोन को रीसेट करने के लिए आपको मोबाइल फोन का ना सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर सर्च सेटिंग पे आपको टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है, तो आपको जो है ना थोड़ी देर में नीचे की साइड एक ऑप्शन शो हो जाएगा, ठीक है, फैक्ट्री रीसेट का। रीसेट लिखने के बाद थोड़ा वेट करना पड़ेगा यहाँ पे, तो थोड़ी देर थोड़ी देर में ये देखिए ऑप्शन शो हो जाता है फैक्ट्री रीसेट का, इसे टैप करना है। आपको इस वाले पेज में सबसे नीचे की साइड ये इरेज ऑल डेटा का ये वाला ऑप्शन आपको टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका फोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके फोन की जो नेटवर्क की प्रॉब्लम है सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको मोबाइल फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम पहले करना है, उसके बाद मोबाइल फोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो दोस्तों इस वीडियो में मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज यूज करने हैं, इससे आपके फोन की नेटवर्क की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी।